हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में और इसमें लास्ट क्लास में आपने देखा होगा कि हम लोग पर्वत पर्वत निर्माण के बारे में विस्तार से चर्चा किए थे। आज की इस क्लास में हम लोग मैदान के बारे में बात करेंगे और याद रखिए सभी क्लासें आपकी स्टेट PCS और सिविल सर्विस को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। बहुत ही विस्तार से हम लोग बात कर रहे हैं। और आप में से कुछ लोग एक सवाल भी करते रहते हैं, किन लोगों के लिए क्लासें महत्वपूर्ण रहेंगी? तो आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर उसमें भौतिक भूगोल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो ये क्लासें आप लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं। और देखिए स्टेट PCS और सिविल सर्विस का जो प्रीलिम्स है ना, प्रीलिम्स का सिलेबस है ना, उसे कवर करवाया जा रहा है। चाहे आप देखिए आपका इतिहास हो, भूगोल हो, या आप देखिए कि संविधान हो, अर्थव्यवस्था हो, या आप देखिए साइंस यानी कि विज्ञान हो, तो UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, वहाँ सभी क्लासें आप लोगों को मिल जाएंगी, वहाँ जाकर आप लोग इन्हें देख सकते हैं। यहाँ चार शब्द आप लोग काफ़ी चर्चा में सुनते होंगे। एक आप लोग पर्वत सुनते होंगे, एक पहाड़ियाँ सुनते होंगे, पठार सुनते होंगे और मैदान सुनते होंगे। इन चारों में फर्क क्या रहता है? तो आपके आसपास आप लोग जो पहाड़ियाँ देखते हैं ना, जो बड़े बड़े ऊंचे रहते हैं, वो पहाड़ियाँ होती हैं, वो पर्वत नहीं होते हैं, याद रखिएगा। और मैदान की अगर हम लोग बात करें तो भौगोलिक दृष्टि से मैदान उस भूमि को आप लोग कहते हैं जो समतल होता है। कैसा होता है? समतल होता है। फिर आप लोग कहोगे कि पठार भी तो समतल होता है, पठार भी तो समतल होता है, लेकिन याद रखिए पठार जमीन से ऊपर उठा हुआ भाग होता है। फिर पर्वत की बात करें तो पर्वत आप देखेंगे कि इस तरह से पर्वत की परिभाषा बता देता हूं आप लोगों को, पिछली क्लासों में हम लोग बात कर चुके हैं, तो वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। पर्वत या पहाड़ पृथ्वी की भू सतह पर प्राकृतिक रूप से ऊंचा उठा हुआ हिस्सा होता है, जो ज्यादातर आकस्मिक तरीके से उभरा रहता है और ये पहाड़ियों से बड़ा रहता है। पहाड़ियां, जो पहाड़ियां होती हैं ना, वो पर्वत से छोटी होती हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। तो ये आपका मैदान हो गया, ये आप देखेंगे आपका पठार हो गया, ये आप देखेंगे पहाड़ियां हो गई, और ये आप देखेंगे पर्वत हो गया। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। एक बार आप लोग अपनी पृथ्वी को देख लीजिए। ये आप देखिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें एशिया आप लोग देख रहे हैं, और देखिए आप लोग देखेंगे हमारा प्यारा भारत है एशिया में। हमारे पड़ोसियों में आप देखेंगे तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, यहीं आप देखिए नेपाल, चाइना, और यही आपका हिमालय आप लोगों को पर्वत देखने को मिलता है। ठीक है, तो मैदान तथा पठार भूतल पर स्थित द्वितीय श्रेणी की स्थल रूपों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है और अतीत से वर्तमान तक मानव की समस्त क्रियाओं की मुख्य स्थली के रूप में इनको जाना जाता है। किन्हें? पठार को और पर्वत को। और एक कृषि, खनिज संसाधन, यातायात आदि से समृद्ध मानव संस्कृति के विकास के प्रेरणा स्रोत भी रहे हैं मैदान और पठार। जब मानव साधनहीन और निसहाय प्रकृति पर निर्भर था, तब ये तब ये इसके समक्ष चुनौतियों को ना उपस्थित कर संभावनाओं को उपस्थित किए और फलस्वरूप मैदान पठार चल में ज्ञान, विज्ञान, संस्कृति और आध्यात्मिक चिंतन आदि का विकास हुआ। और मैदानी मैदान निर्माण प्रक्रिया, आकार एवं स्वरूप, उपादेयता आदि की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण स्थलाकृतियां हैं। और भूतल पर इकतालीस प्रतिशत भूभाग पर मैदान आपको देखने को मिलेंगे, तैंतीस प्रतिशत पर आप देखेंगे पठार और चौदह प्रतिशत भाग पर पहाड़ और बारह प्रतिशत पर पर्वत का विस्तार आपको देखने को मिलेगा। और समस्त धरातलीय भाग के अधिक भाग पर आपको मैदान देखने को मिलते हैं। मैदान में लोग निवास करते हैं, आप देखते हैं कि वहां रहते हैं, खेती भी करते हैं और पठार पर भी हो सकती है, पठार भी बड़े बड़े होते हैं, समतल होते हैं। मैदान की अगर हम लोग बात करें तो इसमें आप देखेंगे भूपटल का निचला और समतल स्थलखंड मैदान कहलाता है। जो भूमि आप लोग देखते हैं ना, उसका निचला, सबसे निचला भाग और समतल भाग, उसे हम लोग क्या कहते हैं? मैदान कहते हैं। और ऊपर उठा हुआ जो भाग होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? पठार होता है, जो समतल होता है ऊपर, ठीक है। और इसका निचला स्तर अथवा ऊंचाई समुद्र तल के सापेक्ष होती है, परंतु इससे में भी एक रूपता नहीं होती है। किसी मैदान की ऊंचाई समुद्र तल के बराबर एवं किसी की इससे कम या किसी की अधिक भी हो सकती है मैदान की ऊंचाई समुद्र तल से। हालैंड का तटवर्ती मैदान समुद्र तट से नीचा और मिसिसिपी का मैदान समुद्र तट से काफी ऊंचे आप लोगों को देखने को मिलेगा। मैदान पठार और पर्वत से सदैव नीचा होता है और प्रायः यह माना जाता है कि स्थलखंड का समतल भाग जिसको जिसकी ऊंचाई 100 से 200 मीटर के मध्य होती है उसे आप लोग मैदान कहते हैं। और इस प्रकार विस्तृत तथा समतल स्थलखंड जो समुद्र तल से 100 से 200 मीटर ऊंचा होता है वो क्या होता है? मैदान होता है। और मैदान की ऊपरी सतह सपाट होती है। कैसी होती है? सपाट होती है। और इसका तात्पर्य यह नहीं होता है कि यह कागज की सतह की भांति होता है। कहीं कहीं आप देखते हैं कि अपरदन के कारण इनमें नीचे ऊपर भी देखने को मिलता है, बल्कि इस पर अपरदन के अवशेष अवश्य विद्यमान होते हैं। और जब स्थलखंड अपरदन की अंतिम अवस्था में पहुंच जाता है तब लगभग समतल ही हो जाता है। अब आप देखिए कहीं से मिट्टी चली गई और कहीं आप देखेंगे हो गई तो वहां नीचा ऊंचा तो आप लोगों को देखने को मिलता है, नॉर्मल सी बात है, लेकिन ज्यादा फर्क आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा।
और परंतु इस पर अपरदन के कारण तरंगित ढाल भी कहीं-कहीं पर दिखाई पड़ती है। और यदि निक्षेप की प्रक्रिया से मैदान का निर्माण हुआ है तब भी यह लगभग समतल होता है और पूर्ण समतल नहीं होता है, क्योंकि निक्षेप की क्रिया समय और स्थान आदि के सापेक्ष होती है और आसपास अपने आप लोग मैदानों को देखते भी होंगे। और फलस्वरूप इसका कुछ भाग ऊंचा और कुछ भाग नीचा होता है। और मैदान मंद ढाल वाली स्थलाकृति है और इसका ढाल समुद्र तट की ओर क्रमशः कम होता जाता है और लगभग सभी मैदान इसी का अनुसरण करते हैं। और निक्षेपात्मक मैदान कभी एक अपरदा-, अपरदनात्मक प्रक्रम के निक्षेप, निक्षेपात्मक कार्य से निर्मित होते हैं और कभी इसके निर्माण में एक से अधिक प्रक्रमों का योगदान भी होता है। यही कारण है कि कुछ मैदानों में एक ही प्रकार के पदार्थों का और कुछ मैदान कुछ में एक से अधिक प्रकार के पदार्थों का पदार्थों का आप लोगों को पदार्थों का निक्षेप पाया जाता है। ऊंचाई, आकार, विस्तार, धरातलीय और क्षेत्रीय विस्तार, उत्पत्ति आदि में भिन्नता के कारण एक मैदान दूसरे मैदान से भिन्न होता है। कैसा होता है? भिन्न होता है। मैदान एक विस्तृत भू आकृतिक इकाई है। यह अन्य स्थल रूपों से पूर्णतः भिन्न होती है, अलग होती है। साथ ही साथ इसमें आंतरिक भिन्नता भी पाई जाती है, जहां एक ओर अपने सामान्य लक्षणों से अन्य स्थलाकृतियों से पृथक मौलिक स्वरूप सृजित करता है, वहीं अपनी आंतरिक भिन्नताओं के कारण अनेक छोटी-छोटी इकाइयों में भी विभाजित हो जाता है। आकार, विस्तार तथा निर्माण प्रक्रिया के आधार पर मैदानों को तीन श्रेणियों में बांटा जा सकता है। प्रथम श्रेणी के अंतर्गत उन मैदानों को सम्मिलित किया जाता है जिनका क्षेत्रीय विस्तार अपेक्षाकृत अधिक होता है, और इसके विपरीत द्वितीय श्रेणी के मैदानों के अंतर्गत उसको माना जाता है जिसका विस्तार अपेक्षाकृत कम होता है, और आंतरिक और तटीय मैदान तृतीय श्रेणी के अंतर्गत रखे जाते हैं। और तृतीय श्रेणी के अंतर्गत वे मैदान आते हैं जिनका निर्माण अपरदन और निक्षेप दोनों क्रियाओं के द्वारा होता है, और सभी श्रेणी के मैदानों की एक संयुक्त इकाई द्वितीय श्रेणी के स्थल रूपों के अंतर्गत मानी जाती है। ठीक है, देखिए एक और काम कर सकते हैं आप लोग, अगर आप लोगों के पास टाइम है और खासकर सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं आप लोग, तो आप लोग NCERT जरूर पढ़िएगा। NCERT पढ़ने से ये होता है कि आप लोगों का बेस बड़ा मजबूत होता है। जो नॉर्मल शब्द रहते हैं ना, उनकी भी परिभाषा आप लोगों को वहाँ देखने को मिल जाती है और बहुत ही साधारण शब्दों में मिलती है। इसीलिए कहते हैं कि NCERT जरूरी पढ़ना है आपको। अगर हम लोग मैदानों का उद्भव की बात करें तो आप देखेंगे मैदानों का उद्भव अन्य स्थलाकृतियों की अपेक्षा सरल है, इसमें अधिक जटिलताएं नहीं है और पटल विरूपणी और अपरदनात्मक प्रक्रमों की शक्तियों द्वारा मैदान का निर्माण होता है। और किसी मैदान के निर्माण में कभी एक शक्ति तथा कभी एक से अधिक शक्तियों का योगदान होता है।
जब एक से अधिक शक्तियों से मैदानों का निर्माण होता है तब इनमें कुछ जटिलताएं उत्पन्न हो जाती हैं और वास्तव में विशाल स्थलखंड अपने भूगर्भिक कालों में समुद्र में निमग्न थे और इस पर कालांतर तक तलछट का जमाव होता रहा है और पटल विरूपणी शक्तियों के लंबवत संचलन से इस स्थलखंड का उत्थान हो जाता है और इस प्रकार स्थलखंड का जन्म अथवा पुनर्जन्म होता है। मान लीजिए कि पठार को ही ले लीजिए या कोई पर आप देखेंगे क्या है, पहाड़ियाँ है, उस पर अपरदन हो रहा है। आप देखिए वायु के द्वारा हो, जल के द्वारा हो, एक समय वो आप देखिए कि अगर घुल घुल कर पूरी एक तरह से इस तरह से इस तरह से छोटी होती होती समान हो जाती है, तो आप देखिए यही मैदान बन जाएगा आगे चलकर। समझ रहे हैं आप लोग। और स्थलखंड समुद्र तल से ज्यों ही ऊपर जा ऊपर आता है त्यों ही उस पर अपरदनात्मक विक्रम अपना कार्य प्रारंभ कर देता है और इस पर अपरदन तथा निक्षेप दोनों क्रियाएं साथ साथ चलती हैं। अब देखिए एक बात आप लोग, मान लीजिए ये समुद्र तल है, ठीक है, ऊपर आप देखेंगे कि ये जमीन है, यहाँ आप देखिए कोई आप लोग देखिए पहाड़ी हो, पठार हो, या आप देखिए कुछ भी हो, आप देखिए कि हमेशा पानी की कोशिश रहती है कि उसे किससे, समुद्र तल से मिला दी जाए। आप देखते हैं कि ऊपर की जो मट्टी होती है ना, मिट्टी, उसे हमेशा क्या होता है, पानी ले जाता है, बहाता रहता है, बहाता रहता है और अपरदन करते करते एक समय आप देखिए कि उसकी कोशिश रहती है कि समुद्र तल से बिल्कुल मिला दिया जाए, ठीक है। और विवर्तनिक अथवा अन्य कारणों से स्थलखंड का कुछ भाग खंड अथवा अवतल ढाल वाला हो जाता है और इसमें अपरदन के प्रक्रमों द्वारा निक्षेप कार्य किया जाता है और निक्षेप जन्य एक विस्तृत मैदान का निर्माण हो जाता है और भारत का उत्तरी मैदान इसका प्रमुख दृष्टांत है। परंतु इस प्रकार की निर्माण क्रिया से केवल एक देशी मैदान का बोध होता है, मैदान की संपूर्ण इकाई बोध नहीं होती है। और आप देखिए अगर समतल भूमि है पूरी तो अपरदन कहाँ से होगा, आप देखेंगे पानी भरा रहेगा। लेकिन आप देखते हैं कि हमेशा अपरदन इस तरह है, अगर आप देखिए कि ऊंचाई इस तरह से ऊंचाई है तो ऊपर से पानी अगर गिर रहा है आप देखेंगे तो वो धीरे धीरे मिट्टी को हटाता रहता है। अब आप देखिए बिल्कुल सीधा है, समतल है, तो वो कहाँ पानी जाएगा, एक ही जगह आप देखिए भरा रहेगा। और वास्तव में स्थलखंड के उत्थान के पश्चात उस पर विभिन्न प्रकार के अपरदनात्मक विक्रम सक्रिय हो जाते हैं और जलवायविक भिन्नता के कारण विक्रमों का कार्य स्थान सापेक्ष होता है और फलस्वरूप एक स्थलखंड स्थलखंड के पर अनेक प्रकार के मैदानों का निर्माण प्रक्रिया प्रारंभ हो जाता है। निक्षेप, अपरदन, अवतलन, पर्वत निर्माण आदि क्रियाएं इस विशाल स्थलखंड पर साथ साथ चलती हैं और फलस्वरूप कई प्रकार के मैदानों का निर्माण साथ साथ होता है। तटीय क्षेत्रों में स्थलखंडों के निमज्जन अथवा अवतलन से उस पर निक्षेप कार्य प्रारंभ हो जाता है और समुद्र तल की अवतल अवतलन से नग्न स्थल खंड पर मैदान निर्माण क्रिया प्रारंभ हो जाती है और इसी प्रकार पठारी भाग अप अपरित होकर मैदानों के रूप में परिवर्तित होने लगते हैं। कभी-कभी विशाल स्थलखंड के क्षैतिज संचलन में से भूसन्निधियों का मलबा बलित होने लगता है और इस मध्य में मध्य पिंड का निर्माण प्रारंभ हो जाता है इससे। और विशाल स्थलखंड के प्रत्येक भाग में किसी न किसी रूप में मैदानों का निर्माण प्रक्रिया सक्रिय रहती है और जलवायु तथा स्थलखंड की परिस्थितियां दीर्घकालिक तक अनुकूल रहती हैं, तो एक ही स्थलखंड पर कालांतर में अनेक मैदानों का निर्माण भी हो जाता है। अगर देखिए मैदानों के वर्गीकरण की बात करें तो मैदानों के निर्माण निर्माणक कारक और उनकी प्रक्रियाओं में भिन्नता होती है और यही कारण है कि मैदान एक ही इकाई का स्थल रूप होते हुए भी एक मैदान दूसरे मैदान से अनेक दृष्टियों से भिन्न होते हैं, अलग होते हैं। यहाँ पर भूमंडलीय उच्चावच का संदर्भ रहता है और वहां पर इसको एक इकाई माना जाता है, परंतु जब इस इकाई का सूक्ष्म अध्ययन किया जाता है तब यह अनेक छोटी छोटी इकाइयों में वर्गीकृत हो जाता है। और मैदान की भौगोलिक मैदान की मौलिक विशेषताओं के आधार पर निम्नलिखित वर्गों में इन्हें बांटा जाता है। एक आप देखेंगे पटल विरूपणी मैदान, इसमें आप दूसरा आप देखेंगे अपरदनात्मक मैदान, नदी अपरदन जन्य मैदान, यानी कि नदी के द्वारा जो अपरदन होता है उससे जनित जो मैदान होता है, पवन से जो होता है पवन अपरदन जन्य मैदान, हिम के द्वारा अपरदन जन्य मैदान, भूमिगत जल के द्वारा समुद्री लहरों के अपरदन से निर्मित मैदान। और तीसरा अगर हम लोग देखें तो निक्षेपात्मक मैदान, नदी के निक्षेप से निर्मित मैदान, पवन के निक्षेप से निर्मित मैदान, हिम नदी के निक्षेप से निर्मित मैदान, समुद्री लहरों के निक्षेप से निर्मित मैदान। कुछ विद्वानों विद्वान मैदानों की रचना की प्रक्रिया को और अधिक महत्व प्रदान किए हैं और इसी के आधार पर मैदानों का वर्गीकरण प्रस्तुत किए हैं। और इनमें आप देखेंगे टेवार्था का नाम विशेष उल्लेखनीय है। इन्होंने मैदानों का निम्नलिखित वर्गीकरण प्रस्तुत किया है। इसमें आप देखेंगे वो कहते हैं कि समतल मैदान, और इसके आप देखेंगे तरंगित मैदान, उर्मिल अथवा लहरदार मैदान, विक्षेपित, विच्छेदित अथवा विभाजित मैदान के बारे में इन्होंने बांटा हुआ है चार तरह से। और कुछ मैदान कुछ विद्वान निर्माण प्रक्रिया में संलग्न प्रक्रमों की क्रियाओं के आधार पर मैदानों का वर्गीकरण किए हैं और इस आधार पर निम्न निम्नांकित वर्गीकरण किया जाता है। किस तरह से आप देखेंगे इसमें, इसमें आप देखेंगे कि आपका अंतर्जात बल द्वारा उत्पन्न मैदान, यानी कि अंदर के बलों के द्वारा उत्पन्न मैदान, तटीय मैदान हो गया, लावा मैदान हो गया। बाहर के बलों द्वारा बाहिर्जात बल द्वारा उत्पन्न अपरदनात्मक मैदान, निक्षेपात्मक मैदान, ये आप लोग देखेंगे। और इसी प्रकार कतिपय विद्वानों मैदानों की स्थिति को अपने अध्ययनों में अत्यधिक महत्व दिए हैं। इस आधार पर निम्न निम्नांकित वर्गीकृत किया जाता है। इसमें आप देखेंगे आंतरिक मैदान और समुद्र तटीय मैदानों में इन्होंने बांट दिया है। मैदानों का वर्गीकरण अगर आप देखें तो रचना के अनुसार तो समतल मैदान, तरंगित मैदान, लहरदार मैदान और विच्छेद विच्छेदित मैदान। और जलवायु के आधार पर आप देखें तो उपोष्ण में आर्द्र और उपोष्ण शुष्क और उपध्रुवीय शीतल।
और स्थिति के अनुसार देखें तो आंतरिक और तटीय मैदान में बांटा गया है। और निर्माण निर्माण क्रिया के अनुसार अगर आप देखें तो इसमें आप देखेंगे अंतर्जात बल द्वारा निर्मित मैदान, इसमें आप देखेंगे पटल विरूपणी मैदान, ज्वालामुखी लावा निर्मित मैदान। और दूसरा बहिर्जात बल द्वारा उत्पन्न मैदान, इसमें आप देखेंगे अपरदनात्मक मैदान और निक्षेपात्मक मैदान आप लोगों को देखने को मिलेगा। और पटल विरूपणी मैदान अगर हम लोग देखें इसमें तो पटल विरूपणी बल के सहयोग से जब स्थल खंडों पर मैदानों का निर्माण होता है तब उसे हम लोग पटल विरूपणी मैदान की संज्ञा दी जाती है। और कभी-कभी महादेश जनक बल सक्रिय हो जाता है और जिससे स्थल खंडों में उत्थान अथवा अवतलन हो जाता है और इसी क्रिया के फलस्वरूप विशाल स्थल खंडों का समुद्र में निमज्जन अथवा निर्गमन होता है और यह क्रियाएं घटित होती हैं तब अपरदन के प्रक्रमों की अपरदन तथा निक्षेप क्रिया क्रियाएं सक्रिय हो जाती हैं और फलस्वरूप निक्षेप जन मैदान का निर्माण होता है। और एक अध्ययन में स्पष्ट किया गया है कि संयुक्त राज्य अमेरिका के बेहद मैदान का निर्माण उत्थान के कारण हुआ है। और कभी-कभी पटल विरूपणी शक्तियां बहुत कमजोर होती हैं और इसका प्रभाव स्थलखंड के किसी एक छोटे भाग पर पड़ता है और समुद्र तट के निकट इस शक्ति के प्रभाव से स्थलखंड का निर्माण होता है। अटलांटिक तटीय मैदान का निर्माण समुद्र तट से ऊपर उठने के कारण हुआ है और इसी प्रकार समुद्र तटीय भाग के अवतलित और जलमग्न होने से उस पर तलछट का निरंतर जमाव होता रहता है और कालांतर में एक तटीय मैदान का निर्माण इस तरह से होता है। भारत का कोरोमंडल तट अवतलन तथा निक्षेप की क्रिया प्रक्रिया द्वारा बना है। कभी स्थलखंड का कुछ भाग अवतलित हो जाता है और जिसमें अनवरत निक्षेप होता रहता है और कालांतर में वह अवतलित भाग समतल मैदान के रूप में परिवर्तित हो जाता है। पटल विरूपणी शक्तियों के कारण पृथ्वी के आंतरिक भाग से लावा का ऊर्ध्वगामी प्रवाह होता है, बाहर आता है और फलस्वरूप ज्वालामुखी का उद्गार होता है और इससे आप देखते हैं कि लावा का पठार का निर्माण होता है। यदि लावा की पतली चादर का आवरण होता है तब लावा मैदान का सृजन हो जाता है और इसकी व्याख्या प्लेट संचलन के आधार पर की जा सकती है। और जब एक समुद्र तथा एक महाद्वीपीय अथवा दो महाद्वीप प्लेट का संचलन एक दूसरे की ओर होता है तब ये परस, परस्पर टकरा जाती हैं और कम घनत्व वाली प्लेट के नीचे अधिक घनत्व वाली प्लेट के मेंटल में निक्षेपण से लावा की उत्पत्ति और उद्गामी प्रवाह होता है और फलस्वरूप आप देखेंगे ज्वालामुखी का उद्गार होता है और जिसके द्वारा लावा का एक पतला आवरण निर्मित किया जाता है और जिसे आप लोग देखेंगे लावा मैदान की संज्ञा प्रदान की जाती है। अब आप देखिए बाहर लावा आया, पतला हुआ, वो लंबे दूर तक फैल गया और जो मैदान बना तो उसी को आप लोग लावा का मैदान कह देंगे। क्या कह देंगे? लावा का मैदान कह देंगे।
फिर आप देखेंगे अपरदनात्मक मैदान, इसमें आप देखेंगे कि स्थल खंड के समुद्र तल के उत्थान के बाद उस पर अपरदनात्मक पिक्रम कार्य करना प्रारंभ कर देते हैं और इसकी क्रिया क्षेत्रीय तथा व्यापक दोनों होती हैं और स्थान सापेक्ष एक ही स्थल खंड पर अनेक अपरदनात्मक पिक्रम कार्य करते हैं और प्रत्येक की कार्यविधि और उसका प्रभाव जलवायु, भूगर्भिक संरचना आदि द्वारा नियंत्रित होता है और यही प्रक्रिया भूमंडल के अन्य स्थलपिंडों पर भी सक्रिय रहती है और फलस्वरूप अनेक मैदानों का निर्माण हो जाता है और प्रत्येक प्रक्रम द्वारा निर्मित मैदान उसी की संज्ञा द्वारा जाना जाता है। और इस प्रकार सभी प्रक्रमों द्वारा निर्मित मैदान समान नहीं होते हैं और इनमें अनेक भिन्नताएं पाई जाती हैं और पारस्परिक भिन्नता के आधार पर अपरना-, अपरदनात्मक मैदानों को निम्नांकित वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है। कि आप देखिए कि एक ही तरह से अपरदन नहीं होता है, पवन के द्वारा होता है, यानी कि आप देखते हैं वायु के द्वारा होता है, एक आप देखते हैं कि पानी के द्वारा भी होता है, नदियों से पानी आप देखते हैं। मान लीजिए कि आप देखिए ये भूमि है इस तरह की, अब आप देखिए ऊपर से पानी आ रहा है, इसके द्वारा भी तो मिट्टी हट रही है, या आप देखिए कि हवाएं चल रही हैं, हवाएं इससे टकरा रही हैं, तो यहाँ से आप देखिए मिट्टी को, धूल को उड़ा रही हैं, तो उससे भी अपरदन होता है। तो पवन अपरदित मैदान की अगर हम लोग बात करें तो मरुस्थलीय क्षेत्रों में वायु दाब की भिन्नता से वायु दाब प्रवणता निर्मित होती है और कभी-कभी यह प्रवणता अत्यंत तीव्र होती है और पवन प्रवाह प्रचंड वेग से होता है और ये पवनें अपक्षय से विघटित और वियोजित पदार्थों द्वारा बालू का राशि को अपने साथ उड़ा ले जाती हैं। आप लोगों ने देखा होगा तूफान टाइप का उठता है और आप देखिए कि ऊपर आप देखिए कि नीचे की मिट्टी को, धूल को उठा लेता है और चला जाता है, दूर तक मिट्टी को ले जाता है। उसी तरह से आप देखेंगे यह क्रिया लंबे समय तक चलती रहती है और जिससे स्थान विशेष के पदार्थों का स्थानांतरण हो जाता है और चट्टानी, चट्टान भाग खिसकर घिसकर समतल हो जाता है। इसे पवन अपरदित मैदान की संज्ञा दी गई है। गांव में इस तरह की घटनाएं आप लोग अधिकतर देखते हैं, ठीक है। और आंधी आप लोग कह देते हैं उसे। अपर पवन अपरदित मैदानों का निर्माण मरु प्रदेशों में होता है। सहारा मरु प्रदेश में पवन अपरदित अनेक मैदान आपको देखने को मिलेंगे। इसमें हमादा, रेग, सेरिर आदि मैदान प्रमुख हैं। ये उदाहरण के लिए याद रखिएगा, आप लोग कह सकते हैं कि अपरदन पवन अपरदित मैदान के उदाहरण है, ठीक है। मरु प्रदेशों में कभी-कभी क्षणिक तीव्र वर्ष, वर्षा से अल्पकालिक लघु नदियां प्रभावित होने लगती हैं। ये ऊंचाई वाले भागों का अपरदन करके पिलिया यानी कि तलछटों का जमाव करती हैं और इससे ऊंचाई वाले निम्न और समतल मैदान के रूप में आ जाते हैं। अब आप देखिए एकाएक पानी गिरा, नदियों में पानी आया, वो भी तो आप देखेंगे मिट्टी को बाहर ले जाएगा ना, तो उसी तरह से बात हो रही है, ठीक है।
और मुझे लगता है कि अपरदन की क्रिया को आप लोगों ने अपने आसपास देखा होगा। पहले आप देखते होंगे कि वो जमीन ऊपर थी, वो आप देखते होंगे कि पानी गिरते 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 वो नीचे होती जा रही है, ठीक है, नाले टाइप के बन जाते हैं, नदियां बन जाती हैं उसी से घिसते घिसते। और इनको एल सी किंग जैसा भू आर्कटिक वैज्ञानिक पेडीमेंट की संज्ञा प्रदान की गई। कभी-कभी कई पेडीमेंट परस्पर मिल जाते हैं जिससे विस्तृत मैदान का निर्माण होता है। मरु प्रदेशों में पवन अपरदित मैदान का निर्माण पवन तथा बाह्य जल की अपरदन क्रिया द्वारा होता है और हमारा मैदान इसका प्रमुख उदाहरण है। इसका निर्माण पवन के द्वारा अपरदन और चादरी अपरदन की प्रस्तुत संयुक्त क्रियाओं से हुआ है। और इसके अलावा भी मरुस्थल में छोटे-छोटे मैदानों का निर्माण पवन की क्रियाओं के द्वारा हुआ है। फिर आप देखेंगे कि हिम और अप, अपरदित मैदान होता है। अपरदनात्मक प्रक्रिया द्वारा हिमानी ऊंचाई वाले भागों को घिसकर समतल बना देती हैं और इसे ऊंचाई वाली स्थलाकृतियों में परिवर्तित कर देती हैं, तब इसे हिम अपरदित मैदान की संज्ञा प्रदान की जाती है। और इस पे मैदान, इस मैदान में अनेक चौड़ी और सपाट घाटियां, गोलाकार चोटियां, छोटे-छोटे टीले, गर्त, लघु झीलें आदि विद्यमान होती हैं। और यूरेशियाई हिम क्षेत्रों में हिम अपरदित अथवा हिम घर्षित मैदानों का विस्तार आप लोगों को देखने को मिलेगा। हिम अपरदित मैदानों की उत्पत्ति के विषय में अनुमान लगाया जाता है कि महाहिमयुग में उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र पर विशाल हिमावरण हुआ और प्लीस्टो, प्लीस्टोसीन काल में अनेक अंतर हिमयुग हुए थे और फलस्वरूप तापमान का उतार चढ़ाव हुआ था। और इससे हिम, आप देखेंगे, इससे हिमीकरण तथा हिम द्रवीकरण की प्रक्रियाएं हुई हैं। हिम चादर के उच्च भागों को हिमानी अपेक्षाकृत समतल हिम क्षेत्रों में परिवर्तित कर दिया है और हिमानी के साथ अन्य प्रक्रम विशेषता जल भी सक्रिय था और कालांतर तक घर्षण और अपरदन की क्रिया के सक्रिय रहने से हिम मैदानों का निर्माण होता है। अब देखिए हिमानियों के द्वारा जो अपरदन हो रहा है उससे जो मैदान बन रहे हैं वो हिम मैदान हो गए, हिमानियों के द्वारा उत्पन्न मैदान हो गए, ठीक है। ये तटीय मैदान आप देख लीजिए और लावा का मैदान आप लोग देख रहे हैं, देखिए यहाँ से निकल रहा है और इस तरह से आप देखते हैं फैल जाता है, ठीक है। और आप देखिए कि ये आपका देखेंगे हिम प्रभावित मैदान आप लोगों को देख रहा है। ये तटीय आप देखिए कि ऊपर से इस तरह से खिसकते खिसकते एक समय आप देखेंगे बिल्कुल समतल हो जाता है, ठीक है। और आगे हम लोग बढ़ेंगे। ये आप लोगों ने छोटे छोटे, चलो समुद्र के पास तो आप नहीं जा गए होंगे, लेकिन आप लोगों ने तालाब देखा होगा। आपने देखा होगा कि जहां ऊंचाई से पानी आता है, एक समय आप देखते हैं कि वहां से मिट्टी खिसकती रहती, खिसकती रहती है। जब उस पानी की समतल हो जाती है बिल्कुल, तो वो रुक जाता है, पानी समतल हो जाता है। फिर आप देखते हैं अपरदन होना भी उसका बंद हो जाता है। एक आप देखते हैं कि नदी अपरदित मैदान, और मुझे लगता है कि इसका उदाहरण तो आप लोगों ने गांव की तरफ देखा होगा। पहले जहां वो आप देखते थे कि छोटी सी नाली टाइप की गई हुई थी, वहां पानी गिरते गिरते एक नदी टाइप की बन जाती है।
तो उत्थित स्थलखंड पर नदियाँ अपना अपरदन कार्य प्रारंभ करती हैं और जलवायु, भूगर्भिक संरचना आदि की अनुकूलता पर स्थलखंड कालांतर में समतल भूभाग के रूप में परिवर्तित हो जाता है और जिसे संप्रदाय मैदान अथवा मैदान की संज्ञा दी जाती है। और डेविस ने सर्वप्रथम इस प्रकार की संकल्पना सन 1899 में प्रस्तुत की थी और इसके अनुसार कोई स्थलखंड विभिन्न अवस्थाओं में गुजरता हुआ विक्रमकों की क्रियाओं से आकृति विहीन समतल मैदान के रूप में परिवर्तित हो जाता है। अब आप देखिए कि कहीं से नदी गिर रही है, नदी जा रही है, तो वहाँ बड़े बड़े स्थलखंड भी होंगे, तो एक समय के बाद उन्हें भी समतल कर देगी। लीजिए, अपरदन के अंतर में अथवा जीर्णावस्था में समतल भाग पर अनेक छोटे छोटे टीले विद्यमान होते हैं और जिनको इन्होंने मोनार्ड नोक की संज्ञा प्रदान की। और क्रिकमे में ने स्पष्ट भी किया है कि अपरदन चक्र की अंतिम अवस्था में पैन प्लेन का निर्माण होता है और इसका निर्माण बाढ़ के मैदानों के परस्पर मिलने से होता है। और इस प्रकार इन्होंने डेविस ने से भिन्न संकल्पना का प्रतिपादन भी किया है। नदी के अपरदन द्वारा छोटे छोटे मैदानों की कल्पना की जा सकती है और विशाल स्थलखंड पर एक चक्र के पूरा होने की संभावना बहुत कम होती है। प्लेट संचालन, जलवायु परिवर्तन और अन्य विवर्तनिक घटनाएँ चक्र में व्यवधान उत्पन्न कर सकती हैं और इससे इससे चक्र विक्षुब्ध हो सकता है और संप्रदाय मैदान का निर्माण संभव नहीं होता है। ऐसी दशा में इसका प्रयोग स्थलखंड के किसी भाग पर कर भली भांति समझा जा सकता है। आप देखिए, कोई कहता है कि नदी के द्वारा इस तरह से होगा तो उसके विरोध में भी तो बोलने वाले बहुत सारे खड़े हो जाते हैं। वो कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता है, हाँ इतना हो सकता है, इससे ज़्यादा कहाँ हो सकता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। एक आप देखेंगे कि कास्ट मैदान, एक कार्स्ट मैदान कास्ट प्रदेशों अथवा लाइम स्टोन की चट्टानों वाले क्षेत्रों में जल की अपरदन तथा घुलन क्रिया धरातल के नीचे ऊपर दोनों सतहों में होती है और इससे कास्ट सतह तीव्र गति से नीचे होना प्रारंभ कर देती है, घुलने से आप देखिए जल के द्वारा, ठीक है। और एक लंबे समय में कास्ट प्रदेश समतल हो जाता है और जिसे कास्ट मैदान की संज्ञा प्रदान की जाती है। और कास्ट मैदानों में जल का प्रवाह होता है तो घुलन क्रिया द्वारा वह अधोगामी हो जाता है और इस क्रिया के प्रारंभ में सतह बहुत कम प्रभावित होती है और कालांतर में सतह ध्वस्त होकर उबड़ खाबड़ मैदानों के रूप में परिवर्तित हो जाती है। और काष्ठ प्रदेशों के निर्माण में जल की मात्रा का अधिक प्रभाव होता है। यदि सरिताओं में जल की मात्रा अधिक रहती है तो दूर तक उनका प्रभाव होता है और अपेक्षाकृत बड़े मैदानों का निर्माण होता है। और इसके विपरीत यदि इनमें जल की मात्रा कम रहती है तो जल्द ही घुलन क्रिया द्वारा भूमिगत हो जाता है और स्थलखंड बहुत कम प्रभावित होते हैं। काष्ठ मैदान के निर्माण की संभावना लगभग शून्य रहती है।
और भारत के बुंदेलखंड में आप देखिए, फ्रांस के वासजे वासजेज में, उत्तरी अमेरिका के फ्लोरिडा और यूकाटन में, युगोस्लाव वा युगोस्लाविया के काष्ठ प्रदेश में अनेक मैदान इस तरह के आपको देखने को मिलेंगे। और इनमें युगोस्लाविया का काष्ठ प्रदेश और संयुक्त राज्य अमेरिका का फ्लोरिडा फ्लोरिडा मैदान इस दृष्टि से महत्वपूर्ण भी है। और बुंदेलखंड के लोग होंगे तो आपको मालूम भी होगा, ठीक है। फिर आप देखेंगे निक्षेपात्मक मैदान, निक्षेपात्मक मैदान और विभिन्न प्रक्रमों की निक्षेप निक्षेपात्मक क्रिया द्वारा जब मैदानों का निर्माण होता है तब इस प्रकार के मैदानों को आप लोग निक्षेपात्मक मैदान की संज्ञा दी जाती है। और निक्षेपात्मक मैदान पर भूगर्भिक संरचना, परिवहन क्षमता, निक्षेप की परिस्थितियां, निक्षेप स्थल, जलवायु दशा आदि का प्रभाव पड़ता है। और पर्याय इन कारकों में भिन्नता होती है और जिस कारण सभी मैदानों का स्वरूप समान नहीं होता है और इनका आकार और विस्तार भी बड़ा अथवा छोटा दोनों होता है। और निक्षेपात्मक मैदानों में नदियों तथा पर पवनों द्वारा पवनों द्वारा आप देखेंगे इसमें पवनों द्वारा निर्मित मैदान विशाल आकार वाले होते हैं। गंगा सतलज का मैदान, होंग हो का मैदान, नील नदी का मैदान, यांगडी यांगटीसी क्यांग का मैदान, अमेजन का मैदान, मिसिसिपी का मैदान आदि नदियों द्वारा निर्मित विशाल मैदान होते हैं। और इसी प्रकार पवन का निक्षेपात्मक क्रिया द्वारा लोएस का निर्माण क्रिया किया जाता है जो अपेक्षाकृत बड़ा मैदान होता है। और इसके अलावा अन्य प्रक्रमों द्वारा अपेक्षाकृत छोटे छोटे निक्षेपात्मक मैदानों का निर्माण भी होता है। और निम्नांकित निक्षेपात्मक मैदानों का विवरण प्रस्तुत किया जाता है। इसमें आप देखेंगे नदी निक्षेपित मैदान और नदियों नदियां ऊंचाई वाले भागों का अपरदन कर समुद्र में जमा करती हैं। ये स्वाभाविक सी बात है, इतना कॉमन सेंस आप लोगों को होगा भी कि आप देखिए ऊंचाई से अगर नदी आ रही है तो उसे एक समय आप देखिए काटती रहेगी काटती रहेगी, जब समतल हो जाएगी और आप देखिए कि एक तरह से समुद्रों से बराबर हो जाएगी तो आप देखेंगे वो रुक जाएगा। और यह इनकी सामान्य क्रिया है। पूर्णावस्था के अंत तक यह क्रिया सामान्य ढंग से चलती रहती है और वृद्धावस्था में इनकी परिवहन क्षमता कम हो जाती है और फलस्वरूप इनके द्वारा विभिन्न स्थानों पर निक्षेप कार्य किया जाता है और चक्र का अंतिम अवस्था में स्थलखंड आकृति विहीन समतल मैदान के रूप में परिवर्तित हो जाता है और जिसमें अपरदन तथा निक्षेप दोनों क्रियाओं द्वारा निर्मित मैदानों का संयुक्त रूप होता है और इसको पृथक पृथक इकाइयों में अच्छे ढंग से समझा जा सकता है। यही कारण है कि निक्षेपात्मक मैदानों को इसकी संपूर्ण इकाई से पृथक कर उसका विश्लेषण किया जाता है। और नदी की निक्षेप क्रिया द्वारा निर्मित मैदानों में गिरिपथ, जलोढ़ मैदान, बाढ़ मैदान, डेल्टा मैदान, झीलकृत मैदान आदि महत्वपूर्ण है और जिनका विश्लेषण नीचे किया जाएगा।
या आप देखें गिरिपद जलोढ़ मैदान, जब नदी पर्वतीय भागों में भागों से मैदानी भागों में प्रवेश करती है तब इसके जलमार्ग ढाल में अचानक कमी आ जाती है और फलस्वरूप आप देखेंगे बड़े आकार वाले तल छटों का परिवहन नहीं हो पाता है और पहाड़ियों के पद के निकट इनका निक्षेप हो जाता है और जिससे जलोढ़ पंख की संज्ञा दी जाती है। और इस प्रकार जब अनेक नदियां पर्वतीय भाग से मैदानी भाग में प्रवेश करती हैं तो पहाड़ियों के पात पर एक के बाद एक जलोढ़ पंखों का निर्माण आपको देखने को मिलेगा और इनके आकार में समय के साथ साथ विकास होता रहता है, जिससे कई जलोढ़ पंख के एक साथ मिल जाते हैं और इससे एक विस्तृत जलोढ़ मैदान का निर्माण होता है जिसे गिरिपद जलोढ़ मैदान की संज्ञा दी जाती है। और भारत में हिमालय पर्वत के बाद में फैला भावर का मैदान इसी तरह का आप लोगों को उदाहरण देखने को मिलेगा। जलोढ़ मैदान देख लीजिए, ठीक है। और बाढ़ का मैदान, तो इसमें आप देखिए नदी अपरदन द्वारा अपने जल मार्ग में पड़ने वाली सभी बाधाओं को दूर कर साम्य अवस्था प्राप्त करना चाहती हैं। यानी कि नदी तो यही चाहती है ना, उसके बीच में जो भी पड़ रहा है उसे ले जाए, बहा ले जाए, उसे हटा दे, ठीक है। और जब वह अपने कार्य में सफल हो जाती है तब वह एक संतुलित नदी हो जाती है और इस समय इसका वेग मंद हो जाता है और जल वर्षा के समय जल इसके पास में फैलकर प्रभावित होता है। जल की मात्रा ज्यों-ज्यों कम होती जाती है तटों पर भारी कणों का निर्माण हो जाता है और बाढ़ की समाप्ति के बाद आप देखेंगे दोनों किनारों अथवा उपयुक्त परिस्थिति वाले भागों में जलोढ़ अथवा कॉप अथवा कछारी मिट्टी की का जमाव हो जाता है और इस बाढ़ का, इसे आप लोग बाढ़ का मैदान कहते हैं, बाढ़ के द्वारा बनाया हुआ मैदान कहते हैं। और इस प्रकार के मैदान आकार में छोटे और उपजाऊ होते हैं। भारत में गंगा, घाघरा, दामोदर आदि नदियों में अनेक छोटे-छोटे बाढ़ के मैदान आपको देखने को मिलेंगे। और इसी प्रकार नील, मिसिसिपी, यांगटी, सिक्यांग, होंगहो आदि नदियों अनेक उर्वरक बाढ़ के मैदानों का निर्माण किए हैं। और इस मैदान को जमाव की प्रक्रिया के आधार पर दो भागों में, एक तो खादर का मैदान, एक बागर का मैदान में विभाजित करते हैं आप लोग, ठीक है। और डेल्टा का अगर मैदान देखें इसमें तो आप देखें नदियां स्थलखंडों का अपरदन कर उनका निक्षेप समुद्रों अथवा महासागरों में करती हैं और इनके मुहाने पर कालांतर तक जमाव चलता रहता है और निक्षिप्त तल छटों से मुहाने पर जिस स्थल आकृति का निर्माण होता है उसे डेल्टा की संज्ञा दी जाती है। और इनका आकार जब काफी बड़ा हो जाता है तब इसे डेल्टा मैदान की संज्ञा प्रदान की जाती है। गंगा का सुंदरबन डेल्टा, जिसका विस्तार आप देखेंगे कितना पचास हजार वर्ग मील में है और इसका प्रमुख दृष्टांत है। इसके अलावा नील नदी का डेल्टाई मैदान, मिसिसिपी का डेल्टाई मैदान, राइन नदी का डेल्टाई मैदान आपको देखने को मिलेगा।
फिर आप देखेंगे कि पर्वत निक्षेपित मैदान, पवन निक्षेपित मैदान, पवन के द्वारा मरु प्रदेशों में पवन अपने साथ बालू की विशाल राशि लेकर चलता है और जहां पर अनुकूल परिस्थिति होती है वहां पर इनका निक्षेप हो जाता है। अब मान लीजिए आप देखेंगे एक जगह से आप देखेंगे क्या उठाया, बालू उठाई पवन ने और आप देखिए कि उड़ा ले गई, और जहां आप देखते हैं कि उसकी परिस्थिति अनुकूल रहेगी वहां जाकर वो छोड़ देगी, तो वहां आप देखिए जो मैदान बनेगा उसी की बात हो रही है। इसकी निक्षेप प्रक्रिया द्वारा विस्तृत क्षेत्र में समतल बालू का मैदान निर्मित होता है, इसे पवन निक्षेपित मैदान कहा जाता है। और निर्माण प्रक्रिया उस स्थान की दृष्टि से इसे निम्नांकित दो भागों में, दो वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है। एक आप देखेंगे मऊ, क्या मरु मैदान, और मरु क्षेत्रों में जब पवन अपने साथ बालू के कणों की विशाल राशि लेकर चलता है और इसके मार्ग में शिलाएं, वनस्पतियों अथवा अन्य अवरोध उपस्थित हो जाते हैं, तब उनका सहारा निक्षेप करता है। उन्हीं के सहारे आप देखें वो निक्षेप यानी कि वहीं छोड़ देगी और धीरे धीरे मरु क्षेत्र में असंख्य टीलों अथवा बालुका स्तूप का निर्माण हो जाता है। और इसी के साथ बालुका स्तूपों के मध्य रिक्त स्थान पर मंद गति से जमाव चलता रहता है और लंबे समय के बाद बीच का जमाव बालुका स्तूपों के लगभग बराबर हो जाता है और इस तरह से बालू का एक विशाल मैदान निर्मित होता है जिसे मरु मैदान कहा जाता है। और इस मैदान में बालुका स्तूप कुछ ऊपर उठे दिखाई पड़ते हैं जिससे इसका स्वरूप तरंगित अथवा लहरदार होता है और इसका अस्तित्व अल्पकालिक होता है और विशेष परिस्थिति में पवन इसका अपरदन करना प्रारंभ कर देती है और समय के साथ ये भी अस्तित्वहीन हो जाते हैं। एक आप देखेंगे लोएस मैदान। लोएस मैदान का निर्माण मरु प्रदेशों से दूर होता है। मरु क्षेत्रों से पवन अपने साथ बालू यानी कि बालू मिट्टी के कण जो है कणों को लेकर चलता है और मार्ग में इसका वेग कम हो जाता है तो ये धीरे धीरे नीचे बैठने लगते हैं और यह का, कार्य काफी समय तक चलता है और तब पदार्थों की विशाल राशि वहां जमा हो जाएगी, निक्षिप्त हो जाएगी और इससे एक विस्तृत मैदान का निर्माण होगा जिसे लोएस की संज्ञा दी जाती है। चीन का लोएस का मैदान इसी का उदाहरण है। क्या है? इसी का उदाहरण है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा और NCERT पढ़ी होंगी तो बहुत बेहतर तरीके से आप लोग समझ पाते हैं। एक हिमानी निक्षेपित मैदान, तो हिम प्रदेशों में हिमानी द्वारा विशाल मलबा की राशि का निक्षेप समतल रूप से में किया जाता है। यानी कि कहने का मतलब हिमानी जो अपने साथ आप देखिए मलबा लेगी उसे कहीं तो छोड़ेगी, और जिसे हिमानी निक्षेपित मैदान की संज्ञा प्रदान की जाती है। प्लेइस्टोसीन काल में उत्तरी ध्रुव के चतुर्दिक, उत्तरी अमेरिका के ऊपरी भाग और यूरेशिया के उत्तरी भाग तथा यूरेशिया के उत्तरी भाग में विशाल हिमावरण हुआ था और इस काल में कई अंतर हिम युग हुए थे और इससे हिमनद कभी सक्रिय कार्य किए तथा कभी मंद गति से कार्य किए थे और कभी हिमनद स्वयं कार्य किया और तथा कभी जल के साथ मिलकर कार्य किया और फलस्वरूप इस काल में अनेक हिमानी मैदानों का निर्माण हुआ। टिल मैदान, हिमोड मैदान, हिमनद अवक्षेप मैदान आदि हिमानी निक्षेप प्रमुख मैदान है ये, ठीक है। और मैदानों की उपयोगिता की अगर हम लोग बात करें कि इनकी उपयोगिता क्या है मैदानों की, तो मैदान समतल धरातलीय भूभाग है जिसके कारण यहाँ कृषि, सिंचाई, यातायात, बस्तियां आदि के निर्माण की सुविधाएं उपलब्ध होती हैं। अब आप देखिए जहाँ मैदान होगा वहीं तो कृषि हो गई, वहीं सिंचाई की व्यवस्था होगी, यातायात की सुविधा होगी, आप लोग बस्तियां बसा पाएंगे, घर बसा पाएंगे। और मैदानी भागों में जनाधिक्य है, मैदानी मैदानों की मिट्टी अत्यधिक उर्वरक होती है जिसमें अनेक प्रकार की फसलों का उत्पादन भी होता है। साथ ही साथ यह भूभाग समतल होता है और फलस्वरूप नगरों का निर्माण, सड़कों और रेल मार्गों की व्यवस्था आदि अत्यंत सरल होते हैं। और बस्तियों के निर्माण के लिए पर्याप्त समतल भूमि इस भूभाग में प्राप्त हो जाती है। और इसके अलावा अनेक मैदान व्यापार, उद्योग, यातायात की दृष्टि से प्रथम दृष्टि की अन्य स्थलाकृतियों की अपेक्षा उत्तम होते हैं। और फलस्वरूप संसार के अनेक महत्वपूर्ण नगर मैदानों में ही आप लोगों को देखने को मिलेगी। विश्व की नब्बे प्रतिशत से अधिक जनसंख्या मैदानों में निवास करती है। सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र का मैदान भारत में, गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान बांग्लादेश में, सिंधु का मैदान पाकिस्तान में, होंगहो और यांगटीसांग का मैदान चीन में, इरावती इरावती का मैदान म्यांमार में, मीनाम का मैदान थाईलैंड में, मेकांग का मैदान, ये डायरेक्ट ही प्रीलिम्स में पूछ लेगा, कई एग्जाम में पूछ लेगा। मेकांग का मैदान वियतनाम में, मिसिसिपी मिसौरी का मैदान संयुक्त राज्य अमेरिका में, डेन्यूब, वोल्गा और पो का मैदान यूरोप में, मरे डार्लिंग का मैदान ऑस्ट्रेलिया में, नील नदी का मैदान मिस्र में, पराना पराग्वे का मैदान दक्षिण अमेरिका में आदि विश्व के प्रमुख मैदान हैं जहां पर जनसंख्या की अधिकता देखने को मिलेगी। और संसार में कुछ मैदान ऐसे भी हैं जिनमें आदर्श जलवायु का अभाव है, अनुर्वरक मिट्टी और सिंचाई के साधन का अभाव है, यातायात की व्यवस्था अव्यवस्था है और फलस्वरूप यहाँ पर जनसंख्या अत्यंत विरल है, कम लोग रहेंगे वहाँ, दलदली मरु तथा शीत मैदानी जनसंख्या रहित आपको देखने को मिलेंगे। विश्व की अनेक संस्कृतियों संस्कृतियों का जन्म भी समतल मैदानों में हुआ है। नदी घाटी के मैदानी भाग संस्कृतियों संस्कृतियों के विकास के अंदर और पल, पालना माने जाते हैं। उर्वरक मृदा, नदियों का स्वच्छ जल, अनुकूल जलवायु, यातायात की सुविधा आदि के कारण मानव सघन जंगलों और दुर्गम पठारों, पर्वतों के स्थान पर मैदानों का चयन कर अपनी संस्कृति का विकास किया है। अब आप देखिए सिंधु घाटी सभ्यता, आप सभी जानते हैं कि कहीं भी आप लोग रहते हैं तो आप लोग देखते हैं कि वहाँ आसानी से आप लोग रह सकें, परिस्थिति हो रहने लायक, पानी की व्यवस्था हो, उपजाऊ जमीन हो कि यहाँ वहाँ आप लोग खेती पाती कर सकें, ठीक है। तो सिंधु घाटी सभ्यता भारत, दजला फरात घाटी अथवा मेसोपोटामिया की सभ्यता, चारू कोटीन भारत चीन में, नील नदी घाटी सभ्यता मिस्र आदि पर प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष संबंध समतल मैदानों में देखने को मिलेंगे। अतीत से ही संसार के मैदानी भाग उत्कृष्ट कला, संगीत और विज्ञान के केंद्र के रूप में जाने जाते हैं और मैदानों का मानव से घनिष्ठ संबंध भी है और इसकी अपादेयता मानव के लिए प्रकृति का अनुपम उपहार है। अतीत की प्राचीन सभ्यताएं इन्हीं के मैदानों में पल्लवित हैं, विकसित और विलीन होती हैं। वर्तमान समय में आप देखेंगे वर्तमान समय में आप देखेंगे कि विश्व की अधिकांश जनसंख्या मैदानों में निवास करती है। ये मानव के भरण पोषण का उपादान प्रस्तुत करते हैं, परंतु यह सत्य है कि सभी मैदान मानव के लिए उपयोगी नहीं है। इनमें नदी के, झील के आदि मानव के लिए विशेष उपयोगी है। अब आप देखिए कि आप लोग भी तो देखते हैं नदियों के किनारे ही आप लोग अपने बस्ती बनाते हैं, वहीं रहते हैं, वहाँ उपजाऊ जमीन रहती है, पानी की सुविधा खेती के लिए रहती है। तो समुद्र तल से 500 मीटर ऊंचे भूभाग को आप लोग मैदान कहते हैं। ये तथ्य है, नहीं आप लोग याद रख सकते हैं। मैदानों का वर्गीकरण रचना के अनुसार, जलवायु के अनुसार, स्थिति के अनुसार, निर्माण प्रक्रिया के अनुसार। रचना के अनुसार अगर आप देखें तो समतल मैदान, तरंगित मैदान, लहरदार मैदान, विच्छेदित मैदान। जलवायु के अनुसार देखें तो उपोष्ण आर्द्र, उपोष्ण शुष्क, उपध्रुवीय शीतल। और निर्माण प्रक्रिया के अनुसार देखें मैदान तो अंतर्जात बल द्वारा निर्मित, पटल विरूपणी मैदान, ज्वालामुखी लावा द्वारा निर्मित मैदान। बहिर्जात बल द्वारा निर्मित मैदान देखें तो अपरदनात्मक मैदान और निक्षेपात्मक मैदान होते हैं। और इस तरह से आप देखेंगे कि मैदान की कहानी खत्म होती है। ये चैप्टर भी आपका कवर हो जाता है। अगली क्लास में हम लोग पठार के बारे में बात करेंगे, पर्वत के बारे में इससे पिछली क्लास में कवर किए थे, इसमें हम लोगों ने मैदान में। आगे जो क्लास होगी आपकी वो पठार से संबंधित होगी, ठीक है। चलिए, आपके कोई सुझाव हो मेरे लिए, सवाल हो तो आप लोग जरूर बता सकते हैं, नीचे जरूर बताइएगा आप लोग, ठीक है।